तो असलाम्लेकुम कि सटून आर्ट के सिलसले में बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल के अवेलिबिल हैं जो कि मैं चुकी हूं आज एक और प्रोजेक्ट में आपके साथ शेर कर रही हूं अज इक वे नौव प्रोजेक्ट म sketch हैं कि पथर आहन जिनके माँ पेंट करें चुकियां इनका बेक साइड आप देख लें वहां प्लेन च्छडिवा सिंपल यह इस सिल्वर गोल्डन और कॉपर कलर में माहनन के पेंट काया हुई तीन शेड में पेंट कर चुकी हूं मेरे पास यह एक्रिलिक पेंट से यह गोल्डन कॉपर और सिल्वर में ठीक है और इस साइज के ब्रश से मैं इनको पेंट कर चुकी हूं उनको पेंट करना बहुत आसान है कुछ मुश्किल नहीं है डारेक थोड़ा सा पेंट जो है आप पथरों पेंट डालें और ब्रश के साथ उसको अच्छी तरह पहला ले कोई पानी मिलाने की किसी चीज़ की जरुवत नहीं पहलें जो यूज करने इन जो इस्तेमाल अड़ो आसाना पथर खणो साफ करो नकि धोई पथर को पहले साफ कर देना है मिटी उटी हटा देना ठीका धो तल खुश्क थेल पथर थे थोड़ो पेंट विजो ट्यूब सा डारिक्ट आइपो ब्रश साउन अखे चेंगी तरह सा फैला चलिए जड़े सुकी वने तब वह ने जो मतासा के कम करनवा आएं इनसां गडगड़ मुके खपंगी वायर वायर मेरे पास दो तरह की है एक तो ये वायर आपको आसानी से बाजार में अविलिबल है मिल जाती आएं और इलवा मौन डी वायर और अधे वायर ये क्राफ्ट वायर मेरे पास ये कोई भी क्राफ्ट की जो शॉपस है वहां से या असानी से मिल जाएगी सहले मैं इसको बंग कर दूँ वरना फैल जाएगी तो इनकना बदी चलिए इसको मैंने एक इसका सिराज वे उपर क्यां से सब्सक्राइब hops için σब्सक्राइब ताहां विडियो है जब काम करेंगी तो आपको अंदाजा हो जाएगा कितना बड़ा पीस आपको ले नहीं है कि सबसे पेले हम इसको इतने अंग्ली के बराबर 2-3 बल दे देंगे यह तो सॉफट है मैं इसको हाथ से कर लूँगी लेकिन जो दूसरी वाली आम सी जो वायर है वो बहुत सकत है इस तरह से आप यह देखे इसको दो मैंने इस तरह राउंड बल मैंने इसको दे देदिए औ जआको यूम सिधां कर लेंगे गुटलिया फिर हम इसको इस पत्थर पे बानदेगी यह कोई देगे गोल्डर बिक यह दियां से देखेंve पर इसी तरह से फिक्स्क में हो जाए ठीका यह वायर आहे सौफ्ट आहे तताह नके पानी मर्जिय साम बोड़े तोड़े पानी हिसाब सां सिधो करे सबोता आप यह देखें कि यह मैंने इसके उपर यह वायर लिपेड दी है थोड़ा सा और कसले अगर आपको धिली लगे जेकर नहीं यह वायर तांके धिली लग चाहिए ताकि जब हम इसको खड़ा करें तो यह प्रॉपरली खड़ा हो जाए अगर दोनों एक जगा होंगे तो पत्थर जो एक साइट पर लुड़क जाएगा ठीका विथी दियो विच्छ में थोड़ी विथी छड़ेल होजे ना बिनी तारुंज विच्छ में तरजिय सिल्वर पे पत्थर पे सिल्वर लगा लिए नीचे से इसमें भी बहुत सारा गैप है इसको भी हम खड़ा करेंगे तो यह प्रॉपरली सीधा खड़ा हो जाएगा अब यह जो है तीसरा कॉपर वायर मेरे पास नहीं है इसलिए मैं इस पर गोल्ड़नी लगा रही हूँ इ आप एक में आपको आइडिया देना चाहती हूँ कि जिसे मेरे पास अभी कॉपर जो है वायर नहीं है इस पर मैंने गोल्ड़नी लगा लिए आप ऐसा भी कर सकते हैं कि सादा पत्थर पे पहले यह वायर लिपेट ले फिर जब पत्थर पे पेंट करें तो वायर पेंट कर प्ते वायर मेरे और मेरे तो आप का जिस कलर का पत्थर होगा उसी कलर की वायर भी हो जाएगी चाहे वह रंगीन हो या इसれてरह कोई चंछा किने के लिए आप अल्य तो иול पाफ्ब्र लौनी ठीक दो मैं आपके लाएर वेड़े में अफैयर फॉता छी अदर कोट ऑफायर प्थर अचीवें हैं आफ य est a sound a photoFOREढ़ तीक उन एंफ फोटो रोल्डर्ज फोटोहोल्डर थीक है अगर आपकी कोई कीमती तस्वीर हैं तो उनके डुप्लीकेट बनवा ली ताकि फोटो जो ओरीजनल है वो जाया नहीं होना चाहिए ठीक है कि है मुख्य उमीदाइए वी क्राफ्ट ताकि वणे हो तो ताकि जरूर पसंद नहीं दो आएज जिकने ताकि वीडियो वणी हुजे ताहिन नखे लाइक करें करें वीडियो के शेयर करें तो यह घंडे का घंडन मानन ताहिए यह होनुर जेको आयो आठ जेकोआ पोची वन तो लाइक शेयर करें करें चैनल सब्सक्राइब करें यह वीडियो बेंसा जरूर शेयर करें यह नहीं तो सिर्फ तापाने भी सी इंचा देडियो तो यह बें ताइंड यह आठ पहुची वने तो इंशाला मुस्तक्पिल में जिंदगी रही तो घंड़ों कुछ तासा शे इस्तेमाल कायों पाने घरला स्ट्वी स्ट्वी शेय उठायों डेकोरेट कायों घर रखें यह पांजे वक्त तक हैं सजायों करें इंशाला वरी के बीकम जी वीडियो सांके सुटी गाल सामिलना से तेस्तने इजाज़त देओ अलावाई